मंगलवार की सुबह 11 बजे के आसपास सावनेर तहसील के खापरखेड़ा थाना अंतर्गत चनकापुर कॉलोनी के ब्लॉक क्रमांक 44 का मुख्य सीढ़ी धराशायी हो गया। गनीमत यह रही कि कोई व्यक्ति संपर्क में नहीं आया, फलस्वरूप जनहानि नहीं हुई। लेकिन सीढ़ी के नीचे गोपाल कुर्वे का बनाया हुआ गड़ी पार्किंग का शेड में खड़ी एक मोटरसाइकिल और एक साइकिल चकनाचूर हो गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार ब्लॉक क्रमांक 44 में कुल आठ क्वार्टर है, जिनमें सिर्फ एक वेकोली कर्मचारी रंजीत कावले परिवार सह रहते हैं। एक क्वार्टर जर्जर होने के कारण कुछ दिनों से खाली है। बाकी छह क्वार्टर में अवैध तरीके से सिद्धार्थ बानखेड़े, सुनील गोने, अजमत शेख, हजमत शेख, गोपाल कुर्वे, साबरा बानो अपने परिवार के साथ रहते हैं। घटना के समय ऊपर के क्वार्टर में सिद्धार्थ वानखेड़े, सुनील गोने अपने परिवार के साथ थे और अजमत भी उपस्थित थे। घटना की जानकारी मिलते ही खापरखेड़ा थाने के एपीआई दीपक कॉन्क्रीटवार अपनी टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर फायर ब्रिगेड की गाड़ी को बुलाकर ऊपर के माले में फंसे पांच लोगों को सुरक्षित नीचे उतारे गए। गौरतलब है कि वेकोली ने पूरे ब्लॉक को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है। उस ब्लॉक में कोई भी काम वेकोली द्वारा नहीं किया जाता। डिपार्टमेंट ने कई पत्र रहने वालों को दिया है कि क्वार्टर खाली कर दिया जाए, फिर भी कोई दुर्घटना होती है तो उसकी जवाबदेही खुद रहने वालों की होगी। लेकिन यह समझ के परे है कि जब ब्लॉक 44 खराब हो चुका है तो वेकोली के अधिकारी अपने कर्मचारी रंजीत कावले को क्यों मरने के लिए वहां उस क्वार्टर में रखा है। गौरतलब है कि वलनी, सिल्लेवाड़ा और चनकापुर कॉलोनी के ब्लैकलिस्ट किए हुए क्वार्टर में लोग अपनी और अपने परिवार की जान धोखे में डाल रहे हैं। ब्लैकलिस्ट किए हुए क्वार्टर को कोई देख ले तो रूह कांप जाए। छत के प्लास्टर गिरे हुए हैं, सलाखें बाहर झूल रही हैं, शौचालय चौक हैं, खिड़की दरवाजे लटके हुए हैं, फिर भी लोग परिवार के साथ रहते हैं। बारिश के दिनों में पानी सीवेज से छत का भार बढ़ जाता है। यदि कहीं अनहोनी हुई तो जान माल की हानि होनी तय है। पंचायत समिति सदस्य राहुल तिवारी को घटना की जानकारी मिलते ही उन्होंने घटनास्थल पहुंचकर घरों में फंसे लोगों को निकालने में मदद की। साथ ही वेकोली प्रशासन को तुरंत कॉलोनी के क्षतिग्रस्त मकानों में रहने वाले कामगार परिवार के रहने की व्यवस्था करने की मांग की। सावनेर से INBCN news के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।